ठीजित बप मकाना एक एक फार्टा फुलका स्नैक्स है जैसे अम्जूखे मेविमिस सामिल कर सकते हैं अगर इसे नियमेत तौर पर सही तरीक है से अपनी डाइट में सामिल किया जाए तो इसके अंगिनत से ceux पाइजास कते हैं चलिए जल्दी से जानते हैं सिहत के लाब मखाने के सेवन करने से तो पहले आपको बताऊंगा मखाने के सेवन का सही तरीका क्या है अगर आप जल से जल मदमे को खत्म करना चाहते हैं या इससे पीड़ित हैं तो आपको सिहत के अनिलाब पाना है तो सुबह खाली पेट चार मखाने खाएं इसका सेवन कुछ दिनों तक लगातार करें आप मखाने के चार दाने का सेवन करके सुगर से हमेशा के लिए नहीं जात पा सकते हैं इसके सेवन से सरीर में इंस्लिन बनने लगता है और सुगर की मातरा कम हो जाती है फिर धीर जीर सुगर रोग ही खत्म हो जाता है दिल के लिए फायदे मंद जिया मखाना के वल सुगर के मरीजों के लिए नहीं बलके हाट अटाक जैसे गंबीर विमादियों के लिए फायदे मंद होता है इसके सेवन से दल सुस्त रहता है तदा पाचन क्रिया भी दूरस्त रहती है तनाव कम करता है मखाना जो या मखाने के सेवन से तनाव दूर होता है और अनिद्रा की समस्या भी दूर रहती है रात को सूने से पहले धूर के साथ मखाने का सेवन करें और खुद फर्क महसूस करें वहीं जोडों के दर्द को भी दूर करता है मखाने में कैल्सियम भरपूर मात्रा में होता है इसका सेवन जोडों का दर्द गठिया जैसे मरीजों के लिए काफी फायदेमंद साबित होता है वहीं पाचन में सुधार करता है मखाना एंटी ओक्सिडेंट से भरपूर होता है जो सभी आयूवर के लोगों को आसानी से पच जाता है इसके अलावा फूल मखाने में इस्ट्रिजन गोल भी होते हैं जिसे ये दस्त में राहत देता है और भूग में सुधार करने के लिए मददकार है तो देखा मखाने के जवर्दस्ट फाइद क्या है आप भी मखाने का सेवन करें और फाइदा उठाए क्यूरन हेल्टैक्स की क्या पू.